हेलो फ्रेंड, वेल्कम टो एचेनल सॉलिशन, आज हम बात कहने माले हैं सबसे इंपोर्टन टॉपिक में से एक माइस्थेनिया ग्रेविस के बारे में जिसको हमको पढ़ना है ड्रग एक्टिंग और पेरिफ्यल लेनो सिस्टम के और यह लास्ट में दिये हुआ है गलापोम पाते वहां पर रिलाक्सेशन होता है और इसकी विया से जो मसल को कॉंट्रक्शन है वो अफेक्ट होता है माइस्थेनिया ग्रेविस के बारे में एक चीज जानने के लिए आपको इसका टॉपिक का नाम ही सज्जेस्ट करेगा कि एक्चुली इसमें होता क्या है माइस्थे ट्रिक नहीं है यह अपको समझाने के लिए हमने यहां पर यूज किया हुआ है सो फ्रेंट्स माइस्थेनिया ग्रेविस बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है बट आपके एक्जाम में शॉट अंसर के पॉर्म में काफी आने के संभावना है साथ ही mcqs में भी question काफी पूछे जा सकते हैं क्योंकि यह topic ही ऐसा है आपके topic को समझाने के लिए हमने इस topic को दो में पार्ट में डिवाइट किया है पहला topic होगा आपका theory वाला portion जिसमें हमने हम ऐसा के तरह book के में से lengthy paragraph में से important point को select करके आपके लिए उस theory को उस material को point wise convert किया है साथ ही साथ इस चीश को समझ समझाने के लिए हमने diagram को यूज किया है आपके लिए एक नई जानकरी देना चाहेंगे इस video के end में हमने इस myasthenia grabis के action को समझाने के लिए एक animation video भी upload किया है तो आप video को पूरे end तक देखिए और end में आपको animation मिलेगा ये animation आपको पूई तरह से concept को clear करेगा साथ ही exam में क आपको समझाने के लिए हमने इस word को underline क्या हुआ है आटो-इम्यून, immune system हमारी body का सबसे important defensive mechanism होता है जहां हमारी body किसे भी antigen के आने पे उसको उससे body को protect करने के लिए antibody बनाती है तब हमारा बनाय हुआ antibody उस antigen को खतम करता है और हमारी body उस आने वाले problem से आपने आपको preserve कर लेती है कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी body का antibody हमारे ही body के किसे part को अपने body का part ना समझ करके foreign body का part समझती है और उसके against में fight करे लग जाती है और उस part को या उस जो substance है उनको destroy करना start करती है तो ऐसे disease को हम कहते हैं autoimmune disorder, autoimmune disease ऐसे कई सार एक्जामपल है जिसमें से आज हम पड़ी रहे हैं एक example है myasthenia gravis का साथ साथ इसका दूसरा example के अगर आप बात करेंगे तो जो leukoderma है या जो white patches होते हैं सरीर में skin में वो भी एक autoimmune disorder का एक example है जिसमें हमारे immune के cells आपके body के skin में present pigment cell को destroy करते चलते हैं पिसी का आप से pigmentation के cell responsible है वो वहीं पे खतम हो जाते हैं और skin का color जो है black से हट करके white होने साथ स्टार्ट हो जाता है यह अलगल example है यह autoimmune disease का example है फिर हम बात करते second point की यह क्यों होता है this type of disorder like myasthenia gravis is just because of development of antibodies to the nicotinic receptor यह जो आप myasthenia gravis देख रहे हैं muscle का relax हो जाना condition proper contraction ना होने के पीछे एक ही result है neuromuscular blocking agent की तरह से आप इसको अगर समझेंगे तो समझ में आ जाएगा neuromuscular junction पे हमारे estiocoline properly available नहीं हो पाते हैं इसकी वैसे muscle का contraction नहीं होगा और वहाँ पे muscle का contraction नहीं होने के वैसे muscle relax हो जाएंगे तो यहाँ पे estiocoline अपने respective nicotinic receptor पे bind नहीं हो पा रहा है क्योंकि यहाँ पे rapid development हो रहा है हमारे antibodies का just above the binding site यानि के nicotinic receptor पे तो nicotinic receptor पे अगर antibody develop हो जाएगा develop होने की कानद से हमारा estiocoline है वो release होने के बाद अपने exonal membrane से release होने के बाद vesicles से release होने के बाद pre-synaptic vessels से release होने के बाद post-synaptic vessels पे present receptor पे bind नहीं हो पाएगा क्योंकि उसको bind होने की जगह देने माल receptor पे हमारा antibody already occupied है तो उसको वहाँ पे bind होने नहीं देगा और आपको मालूम है कि जब तक यह जो signal molecular neurotransmitter है अपने respective receptor पे bind नहीं होगा तो receptor का action initiate नहीं होगा यहाँ पे हम action के अगर बात करते हैं तो हम बात करते हैं muscle contraction की सो receptor bind ना होने करना से muscle का contraction नहीं होगा और this is called myasthenia gravies चलिए अब हम पहले move कर लेते हैं diagram के तरफ फिर हम वापस आएंगे point की तरफ से इस दो diagram में आप देख सकते हैं कि हमने दो condition को समझाने का प्रयास किया है condition no.1 एक normal neuromuscular junction पे कैसे koalinergic neuron से esthycoline release होता है और बाहिन दोगर के अपनी action को show करता है पहले diagram में आपको ये दिखेगा जबके भी भी आप exam में इस question को attend करे जाएं हमारा suggestion रहेगा कि सबसे पहले आप normal CS के बारे में बताएं कि normal में क्या हो रहा होता होने के बाद उसमें क्या नहीं हो रहा होगा या क्या extra हो रहा होगा ये point आपके highlighting point है और आपको score देने में साथ-साथ concept को clear करने में काफ important role होगा सबसे पहले देखे नॉर्मल सेल में आप देख सकते हैं कि ये को इनर्जिक neuron है यहां से बेसिकल से स्टाइकोली रिलीज हो रहा है स्टाइकोली रिलीज होने के बाद अपने pre-sanitary receptor पे as well as अपने post-sanitary receptor पे bind होगा जब ये स्टाइकोली अपने respective nicotonic receptor पे bind होगा तो ये complex का formation पूरा करेगा और उसकी वज़े से nicotonic receptor पे bind होने की वैसे हमें action मिलेगा ये action होगा नॉर्मल muscle contraction और जो हमें यही चाहिए था यही होते रहता है हमारी और आपकी normal body में बट अगर किसी particular person को myasthenia gravies हो जाता है just because of autoimmune disorder उसके में क्या चीज़ नहीं हो रही होगी उसके में दो चीज़े नहीं होगी पहला एक चीज़ जो नहीं हो रहा होगा वह यही कि acylicoline properly अपने nicotonic receptor पे bind नहीं हो पा रहा होगा और हमने कहां क्या चीज़ extra हो रही होगी तो एक चीज़ extra हो रही होगी कि एक antibody आपके nicotonic receptor के ऊपर आकर के develop हो गया होगा और यह उस बने हुए जो भी acylicoline बना होगा उसको उसके respective receptor पे bind होने से रोग देगा यानि की bind होने नहीं देगा चलिए दनों में compare करते हैं सब कुछ यहाँ पे से में acylicoline अपने vesicle से release हो रहा है कुछ इसके place anaptic osicals पे bind होगी जब यह post-sanaptic osicals पे जाएगा अगर normal है अगर antibody इसको bind नहीं कर रहा है तो यह normal equipy करेगा और muscle contraction जैसा देना चाहिए था वैसा देगा चुकि इस case में आपने देखा कि एक antibody nicotonic receptor पर developed हो चुकी है यह जो blue clear में आप देख रहे हैं तो यह इसको उसके respective receptor पे acetylcholine को उसके respective receptor पे bind होने नहीं दे रहा है जिसकी वज़या से वह action नहीं मिल रहा है पहले bind हो रहा था तो हमें muscle contraction मिल रहा था अब bind नहीं हो रहा है तो definitely muscle contraction नहीं होगा muscle relax रहेगा और यही तो होता है myasthenia gravis में so this is a problem just because of myasthenia gravis just because of vitamin disease order or just because of development of antibody over the acetylcholine receptor so this diagram ने आपको पूरी कहानी कह दी कि क्या हो रहा होता तो अब जहां पर problem है वही solution as we think solution we are solution for your problem so solution क्या है जहां जहां problem है वही solution है देखे problem क्या था problem यह था कि acetylcholine ज्यादा release हो जाए तो हमारी समस्क्राइब हो जाएगी si colin कम release हो रहे थे किसी case में तो आप number one पर देखे target है कुछ ऐसे तक दिया जाए जो acetylcholine के release को increase कर दें बूस्ट अप कर दें दूसरा problem क्या था कि koilnesterase जो होते हैं या इसी को हम बोलते है acetylcholine stress इसके पिछले वीडियो में हमने इसको अपलोड किया हुआ है तो जो यह colin stress है acetylcholine stress यह acetylcholine को दीरे-दीरे डिस्ट्रॉइ करते हैं उनके respective components में जिसके वैसे acetylcholine की availability उसके respective subtaar पर कम हो जाती है और acetylcholine अपना action शो नहीं कर पाता हूँ माइस्टेनिया ग्रेबिस की केस में acetylcholine की availability ऐसे ही कम हो रही है वो bind नहीं हो पा रहा है क्योंकि antibody develop हो चुका हो और कुछ कुछ रही कही कमी acetylcholine stress कर देता है जो उसको degrade कर देता है तो हम यहाँ पर site number two कह रहे हैं कि अगर हम anti-colinus stress drug दें तो colinus stress drug की कमी के कारण से acetylcholine की availability बढ़ेगी और वहाँ पर ज़्यादा अच्य से bind हो पाएगा तीसरा सबसे important step है कि हम इस antibody को develop ही नहीं होने दें antibody develop होता है हमारा निकोटिनिक सेप्टार के उपर जिसके वैसे हमारा जो कुलिनर्जिक neurotransmitter है, acetylcholine है वो अपने respective receptor पर bind नहीं हो पाता तो अगर आप antibody के बढ़ने को ही रोग दें तो problem solve हो जाएगी इस तरह से तीन problem आपने देखा तीनों problem के पीछे तीनों का solution रखा हुआ है solution कहने का मतलब भी है कि these three are target for the drug these could be a possible mechanism of action for the dose drug which are used in treatment of myasthenia gravis चलिए ये दो डियाग्राम समझने के बाद हम back करते हैं अपने important point के और जहाँ पे concept और clear करते हैं तो अगला point पड़ते हैं तीसरा number the number of nicotinic receptor खास कर NM type के nicotinic receptor decrease हो जाते हैं one third पे चुकि आपने देखा condition number two पे कह रहा है कि हमारा जो nicotinic receptor है इनकी संख्या भी कम हो जा रही है हमारे तन्य ग्रेविश की वज़े से और nicotinic receptor अगर कम होगा तो भले ही हमारे पास STYCOLINE ज्यादा हो तो STYCOLINE ज्यादा होने का क्या फायदा जब तक उसको उसके respective side पे bind होने ना दिया जाए तो bind होने के अबाद ही उसका काम होगा यानि कि जितने STYCOLINE है respective receptor होंगे जब बाइंड होंगे तब ही जाकर के हमको उनका action यानि कि muscle contraction मिलेगा पर STYCOLINE ज्यादा है अब receptor कम हो दे जा रहे है तो क्या फायदा होगा STYCOLINE का तो यह जो प्रॉबलम है वह इसके विज़ा से भी है क्योंकि respective nicotinic receptor के संख्या कम हो चाहिए है अगला प्लेक्ट काथा इट में अल्टो कॉस कशुलर डेमेज चो दा मस्कूरियोंक रिसे जब्टार या निकोटेशिक रिसेपटार आप था मुसल्सविं ने कह लिए मुसल्स इन निकोटेशिक रिसेप्टार जैसे आप यहां पर देख सकते हैं नियूरो मस् पर शेनिया ग्रेविस के केस में कि यह उसके structure को ही change कर देगा, structure को change करने की वज़े से हमारा जो nicotinic receptor पे stykolin आयेगा, वो structure change होने के वज़े से bind नहीं हो पाएगा, और यह problem भी common सी बात है structure change करने के कारण से, structure change होने की पिछे क्या reason है, इसको हमने अपने पहले वीडियो में अभी आपको बताया है, competitive inhibitors के case में कैसे structure change हो जाते हैं, पिर हम बात करते हैं, अगले point पे, this result in weakness, अगर किसी को particularly person को myasthenia gravis होता है, यानि कि muscles में contraction नहीं होता, autoimmune disease के वज़े से, तो क्या symptoms दिखेंगे आपको, आपको symptoms दिखेंगे weakness, fatigue fullness, थकावट आएगी, extreme fatigue fullness रहेगा, और जो की, एक relax करने के बाद, वापस से recover हो जाएगा, थकावट, fatigue, muscle का contraction नहीं हो पाना, ये एक common symptoms हैं, जो अगर rest करने के बाद, आप करते हैं, तो वापस से recover होने की संभावना होगी, बट ये initial condition में ही applicable है, उसके बाद, this effect, जो करकिसी को मास्थेनिय अग्रेविस की problem होती है, तो वो किन-किन ओर्गन को basically affect करते हैं, अगर हम बात करते हैं, occurrence की priority की basis पे, तो सबसे पहले जो problem होगी, affect करेंगे organ वो है eye leads, eye leads जुकने लगेंगे, this is the eye leads, ये जुकने लगेंगे, हम आपको इस वीडियो के बाद में animation भी दिखाने वाले हैं, तो animation के बाद हम reference को पोड करते हुए, मास्थेनिय अग्रेविस का एक diagram भी upload कर देंगे, तो this is eye leads, पहले affect होता है, external, ocular उसके बाद affect होता है, ये सो पहले line वाले ही ड्रग है, उसके बाद facial muscle affect होता है, फिट secondary में जाकर के दूसरे के stage में, हमारे limb और respiratory muscles भी weak होते जाते हैं, relaxed होते जाते हैं, इनमें उसका असर दिखना start हो जाता है, अगर हम बात करते हैं treatment-y, तो treatment के approach है, जासे हमने आपको बताया, जहाँ-जहाँ problem है, वही-वही solution है, so we are solution for your problem, as कुछ drug ऐसे हैं, जो उनके specific side पे काम करके अपना असर शो करते हैं, ये drug हैं, ये drug mechanism है, by increasing STI-Coline release, number one, अगर हम STI-Coline के release को increase कर सकते हैं, तो STI-Coline के availability बढ़ती जाएगी और receptor बे-bind होने की probability है, या possibilities है, वह बढ़ते जाएगा, दुसरा है immunosuppression, अगर हम ऐसे drug use करते हैं, जो immunosuppressive का काम करते हैं, immunosuppression का मतलब होता है, ऐसे drug जो की immune system को suppress कर दें, immune system को थोड़े देर के लिए inhibit कर दें, ताकि उस period तक हम उस drug का action को achieve कर सकें, तो these are known as a immunosuppressive drug, immunosuppression की वज़े से क्या होगा, immunosuppression आगे जा करके antibody के production को inhibit करेंगे, उससे क्या होगा, आप देख सकते हैं कि antibody हमारे respective nicotinic receptor पे bind हो रहा है, तो अगर हम immunosuppression drug यूज़ करेंगे, तो immune system का main component है, that is antibody, वो कम हो जाएगा, वो कम होगा, तो उसकी availability nicotinic receptor पे कम होगी, जब उसकी availability nicotinic receptor पे कम होगी, तो हमारा जो problem था, जिसकी वैससे nicotinic receptor पे, अगर हमारे body में plasma है, प्लाजम में antibody ज्यादा है, तो अगर हम अपने plasma को exchange कर जेते हैं, इसको हमने आगे नाम दिया हुआ, यहाँ अपके आप देखेंगे, प्लाजम फ्लेस, इस नाम फोर, इस नेम फोर दव प्लाजम एक्चेंज, तो उसमें antibody की भी संक्या कम हो जाएगी, उसके बाद हम बात करते हैं, next point की, removal of antibody, यह हमने सब्सक्राइब समझाया, then next है, नियोस्टिग्मीन, जो हमारे ड्रग है, नियोस्टिग्मीन, या इसके congeners जो भी ड्रग होंगे, तो नियोस्टिग्मीन इसका हमने फिर्स लाइन ड्रग बताया है, वह स्टिग्मीन के रिलीज को इंक्रीज करता है, एस्टाइब को इंक्रीज होगा, रिलीज उनका इंक्रीज होगा, तो वह अपने रेस्प्रेक्टिग्टेव सेप्टार के बाइन होने की पॉसिबेट्स उनकी जादा होगी, और इस तरह से उनकी अविबल्टी को जादे इंक्रीज कर सकते हैं, दूसरा कहता है, क्रॉटि यह इंक्रीज यहाँ पर में याद रखना जरूरी है, वह उनके संख्या को बढ़ा सकते हैं, तो अगर एक क्यूप पर एंटिबॉडी बाइन भी हो गया, तो और अगर रिसेप्टार जनरेट करेंगे, तो हमारे एस्टाइल गोईं के लिए काफी सारी जगा रहेगी करते हैं, अगला है रिमूवल अफ एंटिबॉडी, अगर हम एंटिबॉडी को रिमूब कर दें, तो भी जो ब्लॉकेज हो रहा था, वो भी हट जाएगा, बाय प्लाज्मो फोरोसिस जसा हमने बताया कि प्लाज्मा को चेंज कर दें, एक्सचेंज कर दें, उसके बाद है, ओवर टीट्मेंट ओफ कोलिनर स्ट्रेस, अंटी कोलिनर स्ट्रेस, यहाँ पे एक चीज़ हम से रह रही थी, हम अगर एंटी कोलिनर स्ट्रेस ड्रग को भी यूज करेंगे, तो उससे चाहोगा कोलिनर स्ट्रेस को वो ड्रग खतम कर देगा, कोलिनर स्ट्रेस को ब्रेक डा एंटी कोलिने स्ट्रेस दग यूज़ करते हैं, तो प्राबलम क्या होगा? उसकी वैसे मसल्स का वीकनेस हो जाएगा, जिसकी प्राबलम पहले से थी, क्यों? क्योंकि ये पर्सिस्टेंट डिप प्राइशन कास करेगा, और उससे क्या होता है? हमने ये निरो मस्किला ब्राइशन में बता हुआ है, पर्सिस्टेंट डिप प्राइशन होने की वज़ा से, अब हमारा जो मसल्स है, वो रिजिडिटी शो करने लगेगा, और धीरे धीरे रिप प्राइशन की बढ़ने लगेगा, यह उसके ओवर्डोस की एक problem है, यह इसलिए से हम मुलते है, कुलिनर्जिक वीकनिस, इसे कुलिनर्जिक वीकनिस का भी नाम गया गया है, सो फ्रेंट्स, आज के वीडियो में हमने एक बहुत ही इंकपोर्टन टॉपिक के बारे में बात किया, महसनने ग्रेविस के बारे में बात किया, I am very much sure कि इस में से कुछ MCQs और short notes तो आने ही हैं तो आप ये topic को और अच्छे से prepare करना चाहेंगे तो हमने आज का notes KD3 Party से लिया हुआ है और ये diagram हमने solution pharmacy के बनाया हुआ है इसके बाद आपको इसका animation दिखने वाला है तो अभी video खतम नहीं हुई है आप stay पे रहे रहिएगा Thank you very much for watching this video Please एक look देखिए हमारे animation पे Thank you Thank you Thank you